प्रेकी बाद स्वागत है आपका जोहां एक तरफ प्रदर्श्विन के नाम पर दंगा कराने की नीव रखी जाने का मामला सामने आया तो वहीं दूसरी तरफ सब्जीयों के दाम बढ़ने से चिंता बढ़ गई है एबिपी गंगा की मुहिम का असर देखने को मिला जिसके बाद सीयम योगी ने मुनाफ़ा खोरी रोकने का निर्देश दिया है सब्जियां हुई पहुँच के बाहर तो मचने लगा हाहा का परिशान ग्राहा मुसीबत में दुकान दा हमारी भी सुनो सरकार कहा जाता है सब्जी सेहत के लिए लावकारी है और स्वास्त के लिए पहता है लेकिन वही सब्जी अगर चिंता देने लगे तो जी हां कुछ इसी तरह के हालात यूपी में बने हो गए जिन सब्जी मंडियों में ग्राहा की भीड रहा करती थी वो मंडिया अप ग्राहा को ढूंड रही है दरजल लगातार सब्जीयों के दाम आसमान चू रहे हैं और जेब को खाली कर रहे हैं और महंगी होती सब्जीयां सीधे आम आदमी की थाली पर असल डाल रही है जिससे आम आदमी की थाली खलकी होती जा रही है पिछले कुस दिनों में मानों सब्जियों के दाम शेयर मार्केट की रेटिंग की तरह हो गए है लेकिन फर्क बस इतना है कि शेयर मार्केट में दाम उपर नीचे खुते रहते हैं लेकिन सबजी मंडियों में सजी सबजीओं के दाम लगातार उबर बढ़ते जा रहे हैं ऐसे में ग्राकों से लेकर दुकानदार था था, हेरान और परेशान है आपको मंडियों का हाल और ग्राकों और दुकानदारों का दरदिस सवाल सुनाएं उससे पहले आपको सबजियों के दाम बता देता है आलू का दाम इन दिनों 40 रुपे प्रतिकिलों हो गया है जो अब पहले 20 रुपे प्रतिकिलों के हिसाब से मिलता था प्यास का दाम 40 रुपे प्रतिकिलों हो गया है जो पहले 25 रुपे प्रतिकिलों के हिसाब से मिलती थी टमाटर की लाली 50 रुपे किलोग्राम के हिसाब से देखने को मिल रही है वहीं वो पहले 15 से 20 रुपे प्रतिकिलों के हिसाब से मिलती थी पूल गोभी 120 रुपे प्रतिकिलों मिल रही है जो पहले 30 से 35 रुपे प्रतिकिलों के हिसाब से मिलती थी परवल 80 रुपे प्रतिकिलों तक पहुँच गये है वही 50 रुपे प्रतिकिलों के हिसाब से पहले मिलते थे कद्दू कादाम 30 रुपे प्रतिकिलों तक पहुँच गया है जो पहले 15 रुपे प्रतिकिलों के हिसाब से सब्जी मंडियों में मिलता था धनिया 300 रुपे प्रतिकिलों पहुँच चुका है जो पहले 100 रुपे प्रतिकिलों के हिसाब से मिलता था बैगन के दाम की बात की जाए तो 40 रुपे प्रतिकिलों के हिसाब से सब्जी मंडियों में मिल रहा है जो पहले 20 रुपे प्रतिकिलों के हिसाब से मिलता था तो ये हैं वो धाम जो आस्मान तक जा पहुँचें अब आपको दिखाते हैं सब्जी मंडियों का हाल और सुनाते हैं ग्राहकों का दर्दे सवार जो सरकार से सबसे पहले आपको लेकर चलते हैं वारांटसी की मंडी में जहां लोग सब्जीयों के पढ़ते दाम को लेकर परिशान हैं और चिंता भी जाहिर कर रहे हैं रिटेल में बहुत अंतर है और सब्जी महंगी भी है और इसे की साथ मुद्दे की बात में